नमस्कार दोस्तो जो पोधे नीचे जमीन में लगा रखे हैं उन पोधों की अब बर्षात के मुसम में बहुत अच्छी गुरूथ हो जाती है मैं आपको दिखाता हूँ ये देखिए अपराजिता की बेल देखिए कितनी हाइट तक फैल गई है अब जुलाई मन्त में अपराजिता की बेल में बहुत अच्छी फ्लोरिंग होती है और इसमें भी बहुत सारे फूल लगे वे हैं दूर से देखने पर ये दिखाई नहीं दे रहे होंगे ये देखिए कितने फूल खिले वे हैं, नीचे भी इसमें बहुत सारे फूल लगे वे हैं, और ये बेल फूलों से बरी हुई है, और ये मोगरा की बेल के साथ में लगी हुई है, देखिए दोस्तों, अब बर्साथ के सिजन में मैंने अपने गार्डन में कुछ नई पोदे में आपको ये पोदे दिखाता हूँ और मैं आपको बताऊँगा कि मैंने कौन-कौन से पोदे पर्चेज किये हैं तो चलिए दोस्तो वीडेयो सुरू करते हैं और और वन बाई-वन मैं इन सभी का नाम भी बताऊँगा और मैंने ये पोदे कितने रुपे में खरीदे हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा अब बर्शाथ के सिजन में हम जो भी पोदे लगाते हैं वो सारे ग्रो हो जाते हैं और यदि आपके पास पोदों की कमी हैं और अपने गार्डन में पोदों को एड़ करना चाहते हैं तो आप बरसात के सिजन में इन पोदो को एड़ कीजी ये देखिए दोस्तों ये मैंने दो थुजा के प्लांट लिये हैं जिसको हम मौरपंखी के नाम से भी जानते हैं ये प्लांट मुझे 30-30 रुपे में मिले हैं मौरपंखी के इन प्लांट की हाइट 4-5 फीट तक बढ़ जाती है और आप इनकी कटिंग करके इनको राउंड शेप में बना सकते हैं ये दो प्लांट मैं मुरईया के लेके आया हूँ जिसको हम मदू कामनी के नाम से भी जानते हैं और ये दो छोटे-छोटे प्लांट हैं इनको मैं 15 रुपे के हिसाब से लेके आया हूँ 15 रुपे का एक पोधा मुझे मिला है जब इनके बड़े पोधे होते हैं तो वो पोधे 500-300 रुपे में मिलते हैं मोगरा के पोधे की तरह इसके भी फूल सफेद रंके होते हैं जो खुसबुदार होते हैं और ये प्लांट से पर्मानेंट प्लांट होते हैं खुसबुदार फूलों के पोधे भी होते हैं और कई बेल भी होती हैं जिनमें बहुती खुशबुदार फूल खिलते हैं और ये देखिए मैं ये रात की रानी का पोधा लेके आया हूँ और ये पोधा मुझे 20 रुपे में मिला है इसमें रात के समय में बहुती सुन्दर फूल खिलते हैं और बरसात के सीजन में फ्लोरिंग के लिए ये मैं रेन लेली के पोदे लेके आया हूँ और दो ये अलग-अलग कलर के फुलो वाली वेराइटी है ये मुझे 20-20 रुपे में मिली है रेन लेली के पोदो को इनके बल्ब से ग्रो किया जाता है और इनको आप डिवाइड करके अलग-अलग पोदे बना सकते हैं और ये पर्मनेंट प्लांट्स होते हैं ये देखिए दोस्तों ये मदोमालती की बेल है इस बेल को मैं 20 रुपे में लेके आया हूँ मैं इस बेल को नीचे जमीन में लगाने वाला हूँ और नीचे जमीन में लगाने पर इस बेल की बहु जाना जाता है और इसका एक जाडी नूमा पोधा बन जाता है जिसमें बहुती अच्छी flowering होती है जिस परकार yellow bell का plant होता है उसी परकार ये पोधा देखिए इसको हम blue bell के नाम से जानते हैं क्योंकि इसमें blue color के bell की size के छोटे छोटे फूल खिलते हैं और ये पोधा भी बहुती सुन्दर दिखाई देता है और इसकी एक बेल होती है ये पोधा बेल की तरह बढ़ता है ये पलांट मुझे 30 रुपे में मिला है है हैज की भी मैं कुछ कटिंग्स लेके आया हूँ ये देखिए दोस्तों मैं 55 रुपे के हिसाब से इनकी 6 कटिंग लेके आया हूँ वैसे हैज की कटिंग अब बरसात के सिजन में हम लगा सकते हैं मगर इन में आप रूटिंग शुरू हो चुकी है अब मैं इनको लगाता हूँ तो ये सारी ग्रो हो जाएंगी ये जो आप पोधा देख रहे हैं इसका नाम है औरेंज टिकोमा वाइन और य मैंने ये जो भी प्लांट्स वे खरिदे हैं ये सारे पर्मानेंट प्लांट्स हैं आप इस समय इन सब भी की कटिंग लगा सकते हैं और इनको ग्रो कर सकते हैं मगर ये पोधे मुझे सचते ही मिल गए हैं इसलिए मैंने इन सब को खरिद लिया है कटिंग जब हम लगाते है तो वो 100% success नहीं होती है ये जो plants हैं अब मैं इनको लगाऊंगा तो ये सारे grow हो जाएंगे क्योंकि बरसात के सीजिन में जो हम पोदे खरीद कर लगाते हैं वो सारे लग जाते हैं यदि आपको इस चैनल की वीडियोज अच्छी लगती हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो में लाश्ट तक बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू